अगर आपको भी कम इंग्रेडिएंट में बना हुआ कुछ अच्छा सा चटपटा सा कुरकुरा नाश्ता चाहिए तो ये वीडियो आपके लिए। यहाँ पर हम एक कच्चे आलू और थोड़े ही इंग्रेडिएंट में इस नाश्ते को बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक आलू लिया है जिसका छिलका हमने निकाल दिया और इसको अच्छे से वॉश कर लिया है। अब यहाँ पर हम इसको छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके मिक्सी जार में ऐड कर देंगे। यहाँ पर आप चाहें तो इसको ग्रेट भी कर सकते हैं, क्योंकि हमें इस आलू को यहाँ पर पीसना ही है। तो देखिए हमने इसको टुकड़े में कट कर लिया है। एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर से बनाएं, बहुत ही चटपटा और कुरकुरा नाश्ता बनकर तैयार होता है। अब यहाँ पर हमने एक हरी मिर्ची और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लिया है। अब यहाँ पर हमने आधी कटोरी चावल को आधे घंटे के लिए भिगो दिया था, तो ये अच्छे से भीग चुके हैं। आपके पास जो भी चावल अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं यहाँ पर। तो चावल हमने सारे मिक्सी जार में ऐड कर दिए। अब इसमें यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी डालकर इसको यहाँ पर अच्छे से फाइन सा पीस लेंगे। तो थोड़ा ही पानी हमें ऐड करना है, ज़्यादा पानी की हमें इसमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो देखिए हमने इसको अच्छे से यहाँ पर बारीक बैटर पीस लिया है इसका, तो इसको यहाँ पर बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब यहाँ पर हमने आधा कटोरी जो गेहूं का आटा होता है, जो जिससे हम यहाँ पर रोटी चपाती बनाते हैं, वही आटा लेना है। और आधी कटोरी हमने चावल लिया है, तो आधी कटोरी ही आपको यहाँ पर आटा लेना है। आटा डाल के इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो पहले हम आटे को इस बैटर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद एक से डेढ़ मिनट तक इस बैटर को यहाँ पर हमें अच्छे से फेंटना है, जिससे जो हमारा नाश्ता एकदम फुला फुला बनकर तैयार होगा। तो इस तरह से ये वाला प्रोसेस आपको एक से डेढ़ मिनट के लिए ज़रूर से करना है। आप चाहे तो इसको हाथों से कर सकते हैं या विस्कर से कर सकते हैं या इस तरह से चम्मच से कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए फेंट लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर हमने हाफ टी स्पून कच्चा जीरा, हाफ टी स्पून चिल्ली फ्लेक्स और हाफ टी स्पून यहाँ पर हमने गरम मसाला लिया है और यहाँ पर कुटा हुआ धनिया लिया है। एक प्याज इसमें हम ऐड कर रहे हैं और थोड़ा इसमें धनिया ऐड कर रहे हैं। मसाले आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं, जो चीज़ आपको पसंद है वो ऐड कर सकते हैं, जो नहीं है उनको स्किप कर सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे यहाँ पर। अभी हमने इसमें नमक ऐड नहीं किया है, तो इसमें हम यहाँ पर अब नमक ऐड करेंगे। तो स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड कर देंगे। नमक डाल के हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर मैं इसमें चाट मसाला डालना भूल गई थी, तो इसमें यहाँ पर हम एड में चाट मसाला डाल देंगे। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप आमचूर पाउडर ले सकते हैं या एक चम्मच नींबू का रस इसमें ज़रूर से डालें, जिससे जो है हमारा नाश्ता काफ़ी अच्छा फुला फुला बनकर तैयार होता है। तो बैटर यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो चलते हैं गैस की तरफ। इसको यहाँ पर हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पर हमारा ऑयल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब यहाँ पर हम एक एक चम्मच इसमें यहाँ पर बैटर डालेंगे ऑयल में। तो यहाँ पर एक बैच में जितना भी नाश्ता फ्राई होगा हम उतना नाश्ता इसमें यहाँ पर फ्राई कर लेंगे। तो आप देखेंगे कि काफ़ी ये नाश्ता भी फूलेगा, तो काफ़ी अच्छा बनकर तैयार होता है नाश्ता। तो एक बार इस नाश्ते को आप ज़रूर से बनाएं। तो यहाँ पर हमने इतना नाश्ता इसमें डाल दिया जितना एक बैच में फ्राई होगा और इनको यहाँ पर हमें मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। स्टार्टिंग में हमें इन्हें बिल्कुल भी टच नहीं करना है। इस तरह से करछी से आप ऊपर इन पर थोड़ा सा ऑयल कर दें ताकि ये ऊपर से भी हल्की सी फ्राई हो जाए। तो इस तरह से यहाँ पर करछी से आप ऊपर ऑयल कर दें इसमें। उसके बाद आप यहाँ पर एक मिनट के बाद ही इनको यहाँ पर पलटें और इन्हें मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है पूरे टाइम के लिए आपको। यहाँ पर आपको तीन मिनट लगेंगे इस नाश्ते को यहाँ पर फ्राई होने में, ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है।
तो यहाँ पर एक मिनट हो चुका है, इस नाश्ते को यहाँ पर हम पलट देंगे। इसके बाद यहाँ पर आप इसे 10 से 20 सेकंड के बाद इसे अलटते पलटते अच्छे से फ्राई कर ले कि नाश्ते पे अच्छा सा कलर ना आ जाए और एकदम कुरकुरा सा हमारा नाश्ता ना बन जाए। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें। और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। तो इसी तरह से हमें इसे अलटते पलटते फ्राई कर लेना है। तीन मिनट में नाश्ता अच्छे से फ्राई हो जाएगा मीडियम फ्लेम पे। तो यहाँ पर देखिए हमने इसको यहाँ पर पलट दिया है। इस नाश्ते को यहाँ पर हम साइड में कर देंगे। अब इसमें जो जगह बची है यहाँ पर हम और बैटर डाल देंगे इसमें, ताकि हमारा नाश्ता और भी अच्छे से यहाँ पर फ्राई हो जाए। तो इसी तरह से हम इसको यहाँ पर फ्राई कर लेंगे। तो इसको भी यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल ऊपर से डाल देंगे इस नाश्ते के ऊपर। और ये जो हमारा साइड वाला नाश्ता है वो अच्छे से यहाँ पर फ्राई हो चुका है। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा सा कलर हमारे नाश्ते पे आ चुका है। तो इस नाश्ते को यहाँ पर हम निकाल लेंगे प्लेट में। तो इस नाश्ते को आप चाय चटनी केचप के साथ ले सकते हैं। बहुत ही कुरकुरा और बहुत ही जालीदार नाश्ता हमारा बनकर तैयार होता है ये। तो एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर से बनाएं। देख सकते हैं आप काफ़ी फूला फूला हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो यहाँ पर बचा हुआ बैटर भी हम इसमें इसी तरह से नाश्ता बनाकर तैयार कर लेंगे, बचे हुए बैटर का भी। तो इस नाश्ते को हमने वापस साइड से लगा दिया और बचे हुए बैटर को भी हम इसमें डाल देंगे। तो आपने देखा कि हमने आधा कटोरी चावल और एक आलू और आधी कटोरी गेहूँ के आटे से इतना सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है। और काफ़ी झटपट से ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है और काफ़ी चटपटा सा और कुरकुरा सा नाश्ता बनता है। तो देखिए सारा ही नाश्ता हमारे यहाँ पर अच्छे से बन चुका है, फ्राई हो चुका है। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा कलर आया है और एकदम फुला फुला हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो हमने यहाँ पर सारे नाश्ते को अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो देख सकते हैं आप हमारा सारा नाश्ता यहाँ पर अच्छे से कंप्लीट हो चुका है। आप देख सकते हैं काफ़ी फुला फुला हमारा नाश्ता बना है। मैं इसको आपको तोड़ के दिखाऊंगी और आप इसकी आवाज़ से पता लगा सकते हैं कि बाहर से ये एकदम कुरकुरा और अंदर से एकदम जालीदार हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो मैं इसको आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि अंदर बहुत ही अच्छे से जाली बनी है इस नाश्ते में, एकदम जालीदार हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर से बनाएं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए थैंक यू सो मच. अगर कोई भी क्वेश्चन हो इस रेसिपी के रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए आज बनाते हैं मज़ेदार हेल्दी और टेस्टी सा नाश्ता। इस नाश्ते को बनाने में यहाँ सिर्फ हम एक चम्मच ऑयल का इस्तेमाल करेंगे और बहुत ही झटपट ये पाँच मिनट में बनकर ये नाश्ता तैयार हो जाता है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने एक कटोरी बारीक वाली सूजी ली है। अब एक कटोरी यहाँ पर हमने गर्म पानी लिया है, गुनगुना पानी है, तो आप यहाँ पर गर्म पानी का ही इस्तेमाल करें। तो आधी कटोरी पानी हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब बचा हुआ आधा कटोरी पानी भी हम इसमें ऐड कर देंगे और पानी और सूजी को यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर सूजी पानी को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसको यहाँ पर हम सिर्फ दो मिनट के लिए छोड़ेंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए हमारी।
और देखिए यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं। अब यहाँ पर हमने थोड़े से टमाटर, प्याज और एक हरी मिर्ची को बारीक कट करके लिया है। आप वेजिटेबल अपनी चॉइस के हिसाब से ले सकते हैं। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करते हैं। स्वाद अनुसार नमक ऐड किया है। हाफ़ टी स्पून यहाँ पर चिल्ली फ्लेक्स हम इसमें ऐड कर रहे हैं। और यहाँ पर एक चम्मच जितना हम मैगी मसाला ऐड करें हाफ़ टी स्पून जीरा। और यहाँ पर थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर डाल रहे हैं, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और एक बड़े साइज़ का यहाँ पर हमने उबला हुआ आलू लिया है। तो यहाँ पर हमने आलू को यहाँ पर ग्रेट करके लिया है। तो आप इसको ग्रेट करके लेके इसके मोटे चंक्स इसमें ना रहें। सारी चीज़ों को हम पहले अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें हमें थोड़े पानी की और ज़रूरत लगेगी तो हमने गर्म पानी रख रखा है और तो हम बाद में इसमें पहले इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर इसमें हम यहाँ पर पानी ऐड करेंगे। तो सारी चीज़ों को यहाँ पर हमें अच्छे से मिक्स करना है और ये नाश्ता झटपट से बनकर तैयार हो जाता है। अब देखिए आधी कटोरी पानी और हमने लिया है इसमें तो हमने यहाँ पर थोड़ा ही पानी ऐड किया है। तो पानी डाल के इसको यहाँ पर हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो टोटल यहाँ पर हमें सवा कटोरी पानी लगा है इसमें। तो देखिए पानी डाल के हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है यहाँ पर। आप देख सकते हैं बैटर की थिकनेस इतनी ही होनी चाहिए, ना ज़्यादा पतला रखना है, ना ज़्यादा गाढ़ा बैटर हमें रखना है। इसी तरह का बैटर हमें यहाँ पर चाहिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं इतना पानी बच चुका है तो हमारा सवा कटोरी पानी लगा इसमें हम यहाँ पर धनिया ऐड कर देंगे और थोड़ा सा हम यहाँ पर चाट मसाला ऐड करें, इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। मसाले आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। हमने इसमें हरी मिर्ची और चिल्ली फ्लेक्स का भी इस्तेमाल किया है। अगर आप तीखा कम खाना पसंद करते हैं तो एक तरह की मिर्ची आप स्किप कर सकते हैं। धनिया डाल के हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया। तो चलिए यहाँ पर इसको गैस की तरफ़ ले चलते हैं, इसको फ्राई करते हैं। तो यहाँ पर हमने देखिए एक फ्राई पैन रखा है, जिसमें यहाँ पर हमने एक चम्मच जितना ऑयल डाला है। ऑयल को यहाँ पर हम अच्छे से फैला देंगे फ्राई पैन में। अब इसमें यहाँ पर हम थोड़े से राई के दाने ऐड कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर हम थोड़े से राई के दाने ऐड कर देंगे, थोड़ा सा इसमें करी पत्ता ऐड कर देंगे। इससे जो इस नाश्ते का लुक और टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। तो यहाँ पर हमने इसको डाल दिया। अब यहाँ पर हम एक एक चम्मच जितना बैटर इसमें डालेंगे इसको अच्छे से फैला देंगे। तो इस तरह से हमें इसको फैलाना है। तो एक बैच में जितना भी नाश्ता बनेगा हम इसमें डाल देंगे यहाँ पर। तो स्टार्टिंग में इसमें तीन नाश्ते आ रहे हैं, बाद में हम इनको पास पास करके एक नाश्ता और इसमें बना देंगे। और यहाँ पर अभी हमने फ्लेम को मीडियम रख रखा है, बाद में हम इसकी फ्लेम को हाई कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर एक मिनट के बाद आप इन नाश्ते को अच्छे से पलट दें। अभी ये नाश्ता काफ़ी सॉफ्ट है तो आप सावधानी से इसको पलटें। तो यहाँ पर हम एक पलटे का और इसमें इस्तेमाल करेंगे। इस तरह से दो पलटों की सहायता से इनको पलट देंगे यहाँ पर। एक बार ये ऊपर नीचे से हल्का सा फ्राई हो जाएगा, उसके बाद पलटने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। तो इस तरह से हमने इस नाश्ते को यहाँ पर एक मिनट के बाद पलट दिया। देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा सा कलर आया है और बिल्कुल कम ऑयल में बनकर ये नाश्ता तैयार हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर एक नाश्ता और हम इसमें यहाँ पर डाल देंगे।
तो यहाँ पर पास पास करके इस तरह से हम एक नाश्ता और डाल देंगे। इस नाश्ते को भी इसी तरह से फ्राई होने देंगे। अब यहाँ पर हम फ्लेम को थोड़ा सा हाई कर देंगे, क्योंकि इसमें आलू भी पका हुआ है, सूजी भी भी हमने यहाँ पर गर्म पानी में भिगोई थी, तो इसमें ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगेगा। इसको अलटते पलटते अच्छे से फ्राई कर ले कि एक इस पर अच्छा सा कलर आ जाए। दूसरा वाला नाश्ता हमने जो बाद में ऐड किया था उसको भी यहाँ पर हमने पलट दिया है। तो इस तरह से आप पलटते पलटते इनको अच्छे से फ्राई कर लें यहाँ पर। तो यहाँ पर इनको देखिए हमने अच्छे से अलटते पलटते इनको फ्राई किया है। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा सा कलर आ चुका है हमारे नाश्ते पर। एक दो बार और हम इसी तरह से इनको पलट देंगे। तो अब यहाँ पर देख सकते हैं आप नाश्ता हमारा यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो इस नाश्ते को अब यहाँ पर हम निकाल लेंगे। नाश्ता हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा सा कलर आया है और देखिए बिल्कुल कम ऑयल में नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। बाकी सारे नाश्ते को भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने सारे नाश्ते को यहाँ पर अच्छे से फ्राई कर लिया। नाश्ता हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। आप इस नाश्ते को अपनी पसंदीदा कोई भी चटनी, चाय, केचप के साथ ले सकते हैं। तो देखिए मैं आपको बताती हूँ, काफ़ी एकदम सॉफ्ट और जालीदार हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो देखिए मैं इस नाश्ते को आपको तोड़ के दिखाती हूँ। यहाँ पर एकदम सॉफ्ट और जालीदार हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ। तो इस तरह से आप एक कटोरी सूजी और एक आलू में इतना सारा और हेल्दी नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए थैंक यू सो मच.